Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे एंड टेक्निकली कुछ ना कुछ नया सीख रहे होंगे। सो गाइस, आज के वीडियो में हम देखेंगे कि हम किस तरीके से अपनी वर्चुअल मशीन्स को प्रोविज़न होने के बाद अगर हमें उस पर कुछ इंस्टॉल करना है तो हम Terraform को यूज़ करते हुए कैसे कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम डॉकर को और Kubernetes को अपनी वर्चुअल मशीन्स पे Terraform के थ्रू प्रोविज़न होने के बाद इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि सबसे पहले कि प्रोविजनर्स क्या होते हैं Terraform के अंदर। ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि इनका यूज़ हम बहुत ज़्यादा करते हैं। जब भी हमारा मशीन प्रोविज़न हो जाता है उसके बाद हम उस पर कॉन्फ़िगरेशन रिलेटेड चीज़ें, जो हम बोलते थे कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट रिलेटेड पार्ट, वो इन प्रोविजनर्स को यूज़ करते हुए ही करते हैं। इसके बाद हम देखेंगे कि कनेक्शन ब्लॉक क्या होता है जो हम प्रोविजनर से पहले प्लेस करते हैं, और उसके बाद हम देखेंगे कि डॉकर और Kubernetes के INSTALLATION के लिए हम किस तरीके से इंस्ट्रक्शंस को लिखते हैं और कहाँ पे वो हमें इंस्ट्रक्शन प्लेस करनी होती है। ये सारा थियोरेटिकल सेशन कंप्लीट करने के बाद हम प्रैक्टिकल डेमो की तरफ मूव करेंगे। ओके गाइस, तो सबसे पहले देखते हैं कि हमारे कितने टाइप्स ऑफ प्रोविजन होते हैं, प्रोविजनर्स होते हैं Terraform के अंदर। तो प्रोविजनर्स कम्स होते हैं हमारे इनटू पिक्चर, जैसा मैंने लिखा कि जब हम वर्चुअल मशीन का क्रिएशन कर लेते हैं उसके बाद अगर हमें उन वर्चुअल मशीन पे कोई एक्शन परफॉर्म करना होता है तब हम प्रोविजनर्स को यूज़ करते हैं। तो जो पहला हमारा प्रोविजनर आता है तीनों प्रोविजनर में, वो प्रोविजनर हमारा होता है फाइल प्रोविजनर। सेकंड जो हमारा प्रोविजनर आता है वो हमारा होता है लोकल एग्जैक प्रोविजनर, और थर्ड प्रोविजनर हमारा जो आता है वो होता है Remote Exec Provisioner. सो सबसे पहले देखते हैं कि फाइल प्रोविजनर क्या होता है। सो फाइल प्रोविजनर हम तब यूज़ करते हैं जब हम चाहते हैं कि एक फ़ाइल को हमें कॉपी करना है लोकल मशीन से और उसको हमें रन करना है Terraform कमांड्स के थ्रू न्यूली क्रिएटेड वीएम पे। तो हमें कॉपी करनी है, जैसे कोई स्क्रिप्ट अपना जो हमने वीएम बनाया है, सपोज हमने कोई एक फाइल बनाई, उसके अंदर हमने कोई भी शेल स्क्रिप्ट लिख दी, उस शेल स्क्रिप्ट को हमें अपनी न्यू प्रोविजन वीएम के अंदर जाके प्लेस करना है, तो हम फाइल प्रोविजनर्स के थ्रू उस फाइल को कॉपी कर सकते हैं अपने लोकल फाइल सिस्टम से न्यूली क्रिएटेड वीएम के अंदर। सेकंड आता है local exec provisioner. So local exec provisioner के अंदर हमारा क्या होता है कि जब हमें कमांड्स एग्जीक्यूट करने होते हैं मशीन पे और हमें उसी मशीन से रन करने होते हैं कमांड जहाँ पे हमारा Terraform इंस्टॉल है और जहाँ से हम Terraform कमांड्स को यूज़ कर रहे हैं। तो इसका एग्जाम्पल होता है जैसे अगर हमें कोई एपीआई कॉल देना है या हमें कोई स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करनी है उसी मशीन पे जहाँ से हम Terraform रन कर रहे हैं, तो उसके लिए हम लोकल एग्जैक को यूज़ करते हैं। और नेक्स्ट हमारा होता है remote exec provisioner. So local exec की तरह अगर हमें वो काम अपनी न्यूली क्रिएटेड मशीन के ऊपर करना है तो हम उसको रिमोट एग्जैक के थ्रू यूज़ करते हैं। तो हम आज के अपने डेमो के अंदर रिमोट एग्जैक को ही यूज़ करेंगे, जिसे यूज़ करते हुए हम अपनी मशीन के ऊपर जो न्यूली क्रिएटेड है उस पर हम कमांड्स रन करेंगे। जैसे अगर हमें कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, और इसी को हम बोलते हैं कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट। तो देखते हैं Terraform के थ्रू हम कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट भी कैसे कर सकते हैं।
तो इसके लिए हमें क्या ज़रूरत होती है, जब हम सेम कोड को यूज़ करेंगे, जो कोड हमने अभी इससे प्रीवियस वीडियोस में भी यूज़ किया था वर्चुअल मशीन का, उसके अंदर हम एक कनेक्शन ब्लॉक प्रेस करेंगे। उस कनेक्शन ब्लॉक के अंदर हमें सेल्फ ऑब्जेक्ट को यूज़ करना पड़ेगा और होस्ट में अगर हम self dot public underscore I P underscore address डालते हैं तो जो मशीन हमारी क्रिएटेड हुई है उसका जो आई पी एड्रेस है, ये लाइन जो होती है इसके थ्रू हम उस आईपी एड्रेस को पिक कर लेंगे और हमारे होस्ट को असाइन हो जाएगा। और उस मशीन के लिए हमने जो यूज़र नेम और पासवर्ड बनाया था, उसी यूज़र नेम और पासवर्ड को यूज़ करते हुए हम उस मशीन में एसएसएच करेंगे। तो जैसे ही एसएसएच कनेक्शन सक्सेसफुल होगा, उस एसएसएच कनेक्शन के सक्सेसफुल होने के बाद हमें जो है फाइल प्रोविजनर डिक्लेयर करना होता है या फिर लोकल एग्जैक प्रोविजनर, और उसके साथ हम रिमोट एग्जैक प्रोविजनर को भी डिक्लेयर कर सकते हैं। तो फाइल प्रोविजनर का पहले एग्जांपल देख लेते हैं। सपोज अगर हमें कॉपी करनी है my app dot conf file जो हमारे लोकल में रखी है, सपोज हम लाइनक्स बेस्ड मशीन पे बैठे हैं, वहाँ पे कॉन्फ के अंदर my app dot conf file रखी है, तो हमें इस सोर्स से उसे उठा के slash E T C slash my app dot conf में रखना है, जो हमारी न्यूली क्रिएटेड मशीन के ऊपर फाइल सिस्टम है। तो इस तरीके से हम फाइल प्रोविजनर को यूज़ कर सकते हैं। सेकंड आता है लोकल एग्जैक प्रोविजनर। तो जैसे अगर हमें कोई भी कमांड अपनी उसी मशीन पे रन करनी है जहाँ पे Terraform है, तो हम उसके थ्रू यूज़ कर सकते हैं लोकल एग्जैक प्रोविजनर को। तो इसको मेनली हम तब यूज़ करते हैं जब हमें कोई एपीआई कॉल देना होता है। तो उस एपीआई कॉल को देने के लिए हमें जहां हम करंट बैठे हैं वहीं से कोई इंस्ट्रक्शन हमें यूज़ करनी है। सपोज हमारी मशीन बन गई है, हमने आउटपुट के थ्रू आईपी ले लिया, अब उस आईपी को मुझे किसी दूसरी एप्लीकेशन को पास करना है, तो हम लोकल एग्जैक प्रोविजनर को यूज़ करके उसका आईपी पिक करके उसको किसी फाइल में सेव कर सकते हैं, या फिर उसको हम कर्ल कमांड के थ्रू एक एपीआई कॉल दे सकते हैं। उसके लिए हम लोकल एग्जैक को यूज़ करते हैं। और थर्ड हमारा जो होता है वो होता है रिमोट एग्जैक। तो हमें लिखना होता है provisioner remote exec, curly braces बंद करने होते हैं और एक इनलाइन ब्लॉक हम बनाते हैं। तो इस इनलाइन ब्लॉक के अंदर हम सारे कमांड्स लिख देते हैं, जो सारे के सारे कमांड्स हमें मशीन पे एग्जीक्यूट करने होंगे। तो हम यही सिंटेक्स आज के अपने एग्जाम्पल में यूज़ करेंगे और डॉकर एंड Kubernetes का सेटअप करेंगे। उसके बाद हम फाइल के साथ रिमोट एग्जैक को भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे फाइल के थ्रू हमने क्या किया, सोर्स पे हमारी फाइल को स्क्रिप्ट डॉट एस एच पड़ी है और हमें न्यूली क्रिएटेड मशीन के स्लैश टी एम पी पे वो स्क्रिप्ट डालनी है, तो हम इसके थ्रू डाल सकते हैं। और उसी तरीके से जब वो स्क्रिप्ट हमारी वहाँ पहुँच जाएगी तो हम अपने रिमोट एग्जैक प्रोविजनर के थ्रू उस स्क्रिप्ट को एग्जीक्यूशन की परमिशन दे सकते हैं और उसमें हम कुछ आर्ग्यूमेंट्स पास करके रन भी कर सकते हैं। तो हम फाइल प्लस रिमोट एग्जैक को साथ में भी यूज़ कर सकते हैं दोनों प्रोविजनर्स को। ओके गाइस, तो इसके बाद हम देखते हैं कि डॉकर और Kubernetes को इंस्टॉल करने के लिए हम क्या यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे डॉकर और Kubernetes को इंस्टॉल करने के लिए हम सिंपली कमांड्स को यूज़ करेंगे। सो जैसे मैंने पहली कमांड यहाँ पे यूज़ करूँगा sudo apt-get update, तो ये तो आपका अपडेट्स लेने के लिए हो गई। उसके बाद हम इसमें इंस्टॉल करेंगे कर्ल को, क्योंकि कर्ल बाय डिफ़ॉल्ट नहीं आता। उसके बाद हम कर्ल कमांड को यूज़ करते हुए डाउनलोड करेंगे हमारे जो पैकेजेस होंगे related to kubectl, and हम इसमें मिनी क्यूब का क्लस्टर क्रिएट करेंगे आज। और जब हमारा कर्ल और KUBECTL हमारा इसमें आ जाएगा तो हम KUBECTL को एग्जीक्यूट परमिशन देंगे सी एच मोड के थ्रू। देन हम मूव करेंगे डॉट स्लैश KUBECTL को इस पर्टिकुलर पाथ पे, ताकि हम KUBECTL कमांड कहीं से भी चला सकते हैं। उसके बाद डॉकर को इंस्टॉल करने के लिए हमें सिंपली एक उबंटू बेस्ड मशीन है, तो हम apt get install docker dot I O hyphen Y करेंगे, इससे हमारा डॉकर सेटअप हो जाएगा। और उसके बाद हम जी पास डब्ल्यू डी के अंदर डॉकर यूज़र की एंट्री कर देंगे, जिससे हम डॉकर को कमांड को भी कहीं से रन कर सकते हैं। उसके बाद हमें मिनी क्यूब का जो Linux A M D sixty four का सेटअप है वो हमें wget के थ्रू डाउनलोड करना पड़ेगा। और एक चीज़ हमें ध्यान रखनी पड़ेगी, ये वर्जन, ये जो मेरे इंस्ट्रक्शंस हैं, ये इंस्ट्रक्शंस इसी वर्जन पे वर्क करेंगे, क्योंकि Kubernetes में लेटेस्ट रिलीजेस भी आती रहती हैं, तो उसके अकॉर्डिंग हमें कमांड्स चेंज करने होंगे। और इस वर्जन, वर्जन one dot two two dot zero को मैंने टेस्ट किया है और ये परफेक्टली वर्क करता है, इसलिए हम इसी वर्जन को यूज़ करेंगे। देन उसके बाद हम इस डाउनलोडेड पैकेज को एग्जीक्यूशन की परमिशन देंगे। देन हम इसे मूव करेंगे यूज़र लोकल बिन में, ताकि हम मिनी क्यूब से रिलेटेड कमांड्स भी कहीं से रन कर सकें। और इसमें जब हम इस कमांड को एग्जीक्यूट करते हैं तो वो हमसे कुछ डिपेंडेंसी मांगता है, जो डिपेंडेंसी हमारी होती है कॉन्ट्रैक्ट करके, इसलिए मैंने instruction apt get install conntrack भी इसमें किया। और मिनी क्यूब को स्टार्ट करने के लिए हम वी एम ड्राइवर नन जो रिकमेंडेड फीचर होता है उसके थ्रू ही जाएंगे। एंड देन उसके बाद हमारे जो भी फाइल्स डॉट क्यूब और मिनी क्यूब होंगे उनको हम ओनरशिप दे देंगे, जो हमारे मशीन का यूज़र होगा जो हमने क्रिएट किया है। तो इंस्ट्रक्शन बहुत सिंपल है, स्ट्रेट फॉरवर्ड इंस्ट्रक्शंस हैं, और यही दोनों ब्लॉक्स हमें जो हैं एज इट इज़ प्लेस करने हैं और हमारा डेमो कंप्लीट हो जाएगा। तो गाइस थ्योरी पार्ट यहीं पे कंप्लीट होता है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है Terraform का, क्योंकि हम ये बहुत फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं। तो आई होप थ्योरी आपको समझ आ गई होगी, बट अगर थ्योरी में कोई भी डाउट रह गया है तो अभी उसे प्रैक्टिकली करके देखते हैं कि क्या चीज़ें परफेक्टली वर्क कर रही हैं या नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना practical demo. Okay guys, so ये हमारा Terraform का कोड था जो हमने अपने प्रीवियस वीडियो में भी यूज़ किया था वर्चुअल मशीन को क्रिएट करने के लिए। तो हम सेम कोड यूज़ करेंगे, हम कहीं पे कोई भी चेंजेस नहीं करेंगे, बस एक जगह पे हम एक ब्लॉक प्लेस करेंगे। तो सबसे पहले रिसोर्स ग्रुप बनाया, देन वर्चुअल नेटवर्क बनाया, देन सब नेटवर्क बनाया, देन एक पब्लिक आईपी क्रिएट की, network security group and rules create किए, एंड देन उसके बाद हमने नेटवर्क इंटरफेस को क्रिएट किया, इन दोनों के बीच में एसोसिएशन किया, एंड देन हमने अपनी वर्चुअल मशीन को क्रिएट किया। तो जो भी लोग नए हैं और मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, आप मेरे प्लेलिस्ट में Terraform के मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों में प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। वहाँ पे सेम ही मैंने चीज़ें सब प्लेस कर रखी हैं, तो कैसे हम ये कोड क्रिएट करते हैं, कैसे हम कनेक्शन बनाते हैं, मैंने सब कुछ वहाँ एक्सप्लेन किया है। मैं इस वीडियो में सब वीडियो में वो एक्सप्लेन नहीं कर रहा क्योंकि उससे मेरा वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है। तो टू द पॉइंट वीडियो के लिए मैंने वो सारे चीज़ें पहले ही वीडियोस के अंदर डाल दी हैं, तो आप अगर मेरे प्रीवियस वीडियोस को रेफर करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा ये पूरा कोड बनाया कैसे और कैसे मैंने Azure Cloud से Terraform का कनेक्शन क्रिएट किया है। तो ये सब हो जाने के बाद अभी तक हमारा जो कोड रहता था वर्चुअल मशीन का, हम ये कोड यूज़ करते थे। अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम कनेक्शन ब्लॉक जो मैंने उसमें भी दिखाया था आपको, प्रेजेंटेशन में, वो कनेक्शन ब्लॉक हम यूज़ कर लेंगे। तो हम उस कनेक्शन ब्लॉक को यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। हमें कुछ नहीं जाना, बस लास्ट वाला ब्रेस छोड़ना है और हम यहाँ पे अपना कनेक्शन ब्लॉक प्लेस कर सकते हैं। तो ये आ गया हमारा कनेक्शन ब्लॉक। और जब हमारा कनेक्शन ब्लॉक प्लेस हो गया, इसके बाद हम प्लेस कर सकते हैं अपना प्रोविजनर सेक्शन, जिसके अंदर मैंने डॉकर और Kubernetes को इंस्टॉल करने के इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं। तो इसको भी हम यहाँ पे इसी तरीके से प्लेस कर देते हैं। तो अब हमारा कोड कम्प्लीटली रेडी हो गया है, हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ा, इसलिए हमें लिनक्स के कमांड्स अगर आते हैं तो हम कुछ भी चीज़ इंस्टॉल कर सकते हैं अपने प्रोविज़न वीएम के ऊपर। तो अभी मैं क्या करता हूँ, मैं इस फाइल को सेव कर देता हूँ एंड मैं एक टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ। ओके, एंड मैं इसी फोल्डर पे सेट हूँ अभी। सबसे पहले हमारा जो कमांड होता है वही रन करेंगे, जो होता है Terraform इनिट। तो Terraform इनिट से जितने भी हमारे मॉड्यूल्स होंगे और जितना भी कुछ हमने अपनी प्रोवाइडर डॉट टी एफ के अंदर लिख रखा है कि हमें कौन सा प्रोवाइडर चाहिए होगा, क्योंकि हम अज्योर पे प्रोविज़न कर रहे हैं तो अज्योर का प्रोवाइडर हमें चाहिए होगा, तो अभी वो डाउनलोड करता है। तो डाउनलोड करने में वो एक डॉट Terraform फोल्डर बनाता है, इसके अंदर वो provisioner related version and everything उन्हें डाउनलोड करता है। अभी एक और फाइल क्रिएट होगी जो होती है dot Terraform dot lock dot S C L, तो उस वर्जन पे वो एक लॉक भी प्रोवाइड करता है। तो हम वेट करते हैं, ये कुछ 15-20 सेकेंड्स का टाइम लेता है और जब हमारे प्रोविजनर्स सारे के सारे डाउनलोड हो जाते हैं उसके बाद हम प्रोसीड करेंगे अपने प्लानिंग के साथ एंड देन अप्लाई करेंगे इसको। तो वेट करते हैं थोड़ी देर। तो ये बेसिकली हमारा Azure RM का वर्जन 3.93 जो है उस वर्जन को अभी ये डाउनलोड कर रहा है। तो प्रोविजनर हमें डिक्लेयर करने होते हैं। मैंने अपने प्रीवियस वीडियोस में भी एक्सप्लेन किया था कि हमें प्रोविजनर्स की ज़रूरत क्यों होती है, हम क्यों लेते हैं और हमें किसी पर्टिकुलर क्लाउड के लिए उस पर्टिकुलर क्लाउड का ही प्रोवाइडर क्यों यूज़ करना पड़ता है। तो वो सारा अगर आप जानना चाहते हैं तो मेरे प्रीवियस वीडियोस में चेक कर सकते हैं। तो अभी आपने देखा Terraform has created a lock file dot Terraform dot lock dot S C L, तो यहाँ पे वो फाइल बन भी गई। तो इसने बेसिकली इस three dot nine three dot zero version पे जो है लॉक लगा दिया है। और अगर हम दोबारा इसको Terraform इनिट करेंगे और कोई बड़ा वर्जन अगर हमने अपनी प्रोवाइडर डॉट टी एफ में रख दिया तो वो ये कहेगा कि it is not getting match, और उसको मैच कराना है तो हमें Terraform init hyphen hyphen upgrade चलाना पड़ेगा, तब वो नया वर्जन जो है लॉक फाइल के अंदर आएगा। तो अभी हम कर लेते हैं Terraform प्लान। तो देखते हैं कि क्या हमने जो भी कोडिंग करी है वो कोडिंग सही है और प्लान के अकॉर्डिंग हमें सब कुछ सही से पता चल पा रहा है या नहीं। सो, हम्म, यहाँ से पता लग रहा है कि सारे के सारे रिसोर्सेज ये हमारे 8 रिसोर्सेज क्रिएट करेगा और जो ग्रीन प्लस का मतलब होता है सारे नए रिसोर्सेज क्रिएटेड होते हैं, तो ये सारे के सारे हमारे 8 रिसोर्सेज को प्रोविज़न कर देगा। तो अभी हम चलते हैं Terraform अप्लाई करते हैं और इसी के साथ अगर हम hyphen hyphen auto hyphen approve भी लिख देते हैं तो उस केस में हमें येस बाद में एज एन अप्रूवल नहीं देना पड़ता, क्योंकि हम इस प्लान के साथ आ, हमें समझ में आ रहा है कि चीज़ें सही हैं, इसलिए हम डायरेक्टली ऑटो अप्रूव दे सकते हैं। तो ये रिसोर्सेज हमारे धीरे धीरे करके क्रिएट होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो देखते हैं कि क्या ये रिसोर्स क्रिएशन स्टार्ट हो गया। येस, तो सबसे पहले हमारा रिसोर्स ग्रुप क्रिएट होना शुरू हो गया and then virtual network, then public IP, then network security group create हो गया है and then virtual network along with subnets and then network interface it is now provisioning. So इन सारे के सारे रिसोर्सेज को क्रिएट करने के बाद ये आएगा हमारा वर्चुअल मशीन पे, और जब वर्चुअल मशीन हमारी क्रिएट हो जाएगी उसके बाद उस वर्चुअल मशीन को पहले ये एसएसएच लेगा कनेक्शन ब्लॉक के थ्रू, सेम यूज़र नेम और पासवर्ड को यूज़ करते हुए जो हमने यूज़र नेम और पासवर्ड यूज़ किया है। एंड देन उसके बाद ये हमारा उसमें जो इंस्ट्रक्शन लिखे हैं रिमोट एग्जैक के अंदर, उन इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करना शुरू करेगा। तो वो सारी चीज़ें हम इधर मॉनिटर करेंगे और मैं वीडियो पॉज नहीं करूँगा, अदरवाइज़ वो चीज़ें दिखेंगी नहीं कि वो एग्जैक्टली क्या कर रहा है। तो अभी ये हमारा लाइनक्स वर्चुअल मशीन को क्रिएट कर रहा है। तो जैसे ये इस मशीन को क्रिएट कर देगा कंप्लीट, उसके बाद ही ये उसके ऊपर डॉकर एंड Kubernetes को इंस्टॉल करना शुरू करेगा। तो चेक करते हैं कि ये कितना टाइम लेता है इस मशीन को प्रोविज़न करने के लिए। तो गाइज़ इस तरीके से ही हम कभी भी किसी प्रोजेक्ट में या कहीं पे वर्क कर रहे होते हैं तो इसी तरह से हम वर्क करते हैं अगर हमें कुछ इंस्टॉल करना होता है। तो अभी हम देख रहे हैं कनेक्शन स्टार्ट कर रहा है हमारे रिमोट होस्ट के साथ और हमारे सेम यूज़र नेम और पासवर्ड को लेते हैं और यहाँ पे हमें आ गया मैसेज कनेक्टेड। सो अभी हमारा ये जो सारा का सारा काम हो रहा है, ये सारे वो इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो रहे हैं जो हमने रिमोट एग्जैक के अंदर प्लेस किए थे। तो ये धीरे धीरे करके उसमें सबसे पहले डाउनलोड करेगा कर्ल को एंड देन डाउनलोड करेगा KUBECTL को एंड देन उसके बाद परमिशंस देगा। परमिशंस देने के बाद यूज़र लोकल बिन में रखेगा ताकि हम कहीं से भी KUBECTL कमांड्स हमारे जो हैं और डॉकर रिलेटेड कमांड्स हमारे जो हैं वो सारे के सारे कमांड्स हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो अभी हम देख रहे हैं कि कर्ल इसको मिल गया है और मैनुअली इंस्टॉल्ड भी हो गया है। अभी ये कुछ डिपेंडेंसीज देख रहा है इसके अंदर, उनका इंस्टॉलेशन रनिंग है। तो इस तरीके से हम कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं। मैंने डॉकर और Kubernetes का एग्जांपल इसलिए लिया क्योंकि इनके इंस्टॉलेशन थोड़े डिफ़िकल्ट लगते हैं और बहुत रिक्वायर्ड भी होते हैं क्योंकि इस पर हम काफ़ी कुछ आजकल टेस्ट करते रहते हैं। इसलिए मैंने एक एग्जांपल क्रिएट किया कि कैसे हम डॉकर और Kubernetes को एक ईजिली हार्डली हम देखेंगे इसमें टू टू थ्री मिनट्स का ये सेटअप है जिससे हम पूरा डॉकर और Kubernetes स्टार्ट करके अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और Terraform के थ्रू ये चीज़ कितनी ईजी हो गई है। अगर हम यही चीज़ मैनुअली जाके करते हैं तो हमें बहुत टाइम लगता है, तो हमें थोड़ा सा वर्क करना पड़ता है। कमांड्स पता हमें होने चाहिए। जब हमें कमांड्स पता होते हैं तो उन कमांड्स के साथ हम इसको परफेक्टली रन कर सकते हैं।
तो मैंने पहले कमांड्स को गूगल से ही फाइंड आउट किया था और अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मैं इसके रिमोट एग्जैक्ट के ब्लॉक के जो कमांड्स हैं वो प्लेस कर दूंगा, ताकि अगर आप लोग टेस्ट कर रहे हो अपने एंड पे तो सेम कमांड्स को यूज़ कर सकते हैं एंड उन कमांड्स के थ्रू अपना पूरा Kubernetes का minikube cluster and Docker को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अभी हम देख रहे हैं क्यूबलेट को सेट कर रहा है, जो क्यूबलेट हमारा वन ऑफ द कंपोनेंट होता है नोड साइट पे और वर्कर नोड साइट पे, तो ये उसको इंस्टॉल कर रहा है एंड देखते हैं कितना टाइम लेता है। अभी टू मिनट्स फिफ्टी सेकेंड हुए हैं और ये हमारा Kubernetes के सेटअप पे आ गया है। तो आप देख सकते हैं कितना फास्ट है Terraform के थ्रू चीज़ों को प्रोविजन करना। दैट्स वाई Terraform मार्केट का लीडर है इस टाइम किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोविजनिंग के लिए। और इस टाइम हम इस पर कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट भी कर रहे हैं, तो कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट भी हम इसमें काफ़ी हद तक कर सकते हैं, बट ये एक्सपर्ट है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोविजनिंग के लिए, इसलिए हम मशीन्स इसके थ्रू प्रोविजन करते हैं। और अगर हमारा कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट का काम बहुत ज़्यादा है तो हम उसको Terraform के थ्रू ना करके Ansible के थ्रू इम्प्लीमेंट करते हैं, क्योंकि Ansible चैम्पियन है कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट के लिए। तो हम इधर Ansible, Chef, Puppet इनमें से कोई भी टूल यूज़ कर सकते हैं कॉन्फ़िगरेशंस के लिए। तो अभी क्यूबलेट हमारा सेट हो रहा है, तो अभी इसने जनरेट करना शुरू कर दिया certificates and keys related to Kubernetes cluster. So just wait करते हैं नेक्स्ट वन और वन एंड हाफ मिनट्स का। एंड नाउ ये सेटअप कर रहा है कंट्रोल प्लेन को, जो हमारे मास्टर के कंपोनेंट्स होते हैं Kubernetes में। तो इसका INSTALLATION इसी के साथ हमारा कंप्लीट हो जाएगा आज का डेमो भी, क्योंकि जिसके अंदर हमने देखा कि हम रिमोट एग्जैक को कैसे यूज़ करते हुए अपनी प्रोविज़न मशीन पे कुछ भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आप चाहें तो इसके ऊपर अपना अपाचे इंस्टॉल कर सकते हैं या कोई भी ऐसे इंस्ट्रक्शंस जो आपको लगता है कि ऑटोमेट करना चाहते हैं उसको इसके थ्रू कर सकते हैं। तो अभी आपने देखा कि इसने हमारा कंप्लीट कर दिया INSTALLATION, इसने बोला done, kubectl is now configured to use minikube cluster and default namespace by default and this is the IP. So अब हमें क्लाउड पे जाने की ज़रूरत नहीं है, क्या रिसोर्सेज बने हैं हमें उससे कोई मतलब नहीं है, हम जस्ट इस आईपी को कॉपी करेंगे एंड लॉग इन करके देखेंगे। तो हम अपना पुट्टी सेशन ओपन कर लेते हैं एंड इस पुट्टी सेशन के ऊपर अगर मैं यही आईपी डालूं और हमारा क्या यूज़र नेम एंड पासवर्ड होगा इसमें, तो यूज़र नेम एंड पासवर्ड हमारा यही रहेगा, मैं डाल देता हूँ। ओके, आई थिंक यूज़र नेम में थोड़ा इशू हो गया है तो मैं डुप्लीकेट सेशन ओपन कर लेता हूँ। User and the password is okay guys. तो हम अपने मशीन के अंदर आ गए हैं एंड इस मशीन पे अगर हमें चेक करना है तो हम डॉकर का वर्जन चेक कर सकते हैं।
So I think docker hyphen hyphen version work करता है। तो यस, हमारा डॉकर इंस्टॉल हो गया है इसके ऊपर एंड हम डॉकर से रिलेटेड कुछ भी चेक कर सकते हैं, जैसे रनिंग प्रोसेसेस या कोई भी हम स्टॉप प्रोसेसेस भी देख सकते हैं। सो हम कोई भी चीज़ जो है इसके ऊपर हम देख सकते हैं कि हमारे कौन-कौन से प्रोसेसेस रन कर रहे हैं। तो डॉकर परफेक्टली फाइन कर रहा है। अभी हम देखते हैं मिनी क्यूब क्लस्टर हमारा सही से सेट हो गया है या नहीं। मिनी क्यूब स्टेटस कमांड से देखते हैं। यस, तो यहाँ पे हमें दिख रहा है कंट्रोल प्लेन है, होस्ट रनिंग है, क्यूबलेट रनिंग है, एपीआई सर्वर रनिंग है, क्यूब कॉन्फिग कॉन्फ़िगर्ड है। अभी हम देखते हैं कि क्या क्यूब कटल कमांड भी हमारे चल रहे हैं। KUBECTL गेट नोड्स, तो यस, ये भी हमारा चल रहा है। अगर हम इसको करते हैं हाइफन ओ वाइट तो हमें आईपी भी मिल जाएगा यहाँ से। तो यस, हमें एक्सटेंडेड फॉर्म में चीज़ें मिल गई हैं इसके अंदर। और अगर हम करते हैं KUBECTL गेट नेम स्पेस, तो जो भी नेम स्पेसेस हैं हमारे वो इसमें आ जाएंगे। और अगर हम इसमें करते हैं KUBECTL get pods, सो अभी डिफ़ॉल्ट नेम स्पेस के अंदर कोई पॉड हमारा नहीं है, तो हम किसी दूसरे नेम स्पेस के पॉड्स भी चेक कर सकते हैं क्यूब हाइफन सिस्टम को सेलेक्ट करके। सो इसके अंदर हमें हमारा etcd का pod, API server, controller, proxy, scheduler, storage provisioner, core DNS, सारे पॉड्स हमें इसके अंदर मिल जाते हैं। सो गाइज, इस तरीके से हमारा आज का डेमो भी कंप्लीट होता है और हमने कनेक्शन ब्लॉक को एंड रिमोट एग्जैक को यूज़ करके डॉकर एंड Kubernetes को भी सेट कर दिया। और अगर हम टाइम देखें तो हमें सिर्फ इसको क्रिएट करने में 4 मिनट्स 22 सेकेंड्स लगे हैं। और इतना फास्ट अगर हम खुद मैनुअली करके जाके दोनों को इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं, मशीन्स क्रिएट करने की, सारा नेटवर्क सेट करने की, तो उस केस में हमें बहुत टाइम लगता। तो यही ब्यूटी है Terraform की कि चीज़ें बहुत फास्ट होती हैं। तो अभी जब हमारा प्रैक्टिकल डेमो कंप्लीट हो गया है तो हमें इसे डिस्ट्रॉय भी करना होता है। तो हम कुछ नहीं करेंगे, अप्लाई के जगह सिंपल डिस्ट्रॉय कर देंगे और ये कंप्लीट जो हमारा सेटअप है ये हमारा डिस्ट्रॉय होना शुरू हो जाएगा। सो गाइज, आई होप जो भी चीज़ें हम स्लाइड्स के अंदर देख रहे थे वो आपको प्रैक्टिकली भी क्लियर हो गई हैं। एंड, uh, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें and I will see you in my next video.